हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे channel the cook book by Abha में। chicken की तो जितनी भी रेसिपी बना लो उतना ही कम है। आज की जो मेरी रेसिपी है वो है bhuna chicken masala. आप इसे स्नैक्स के रूप में खा सकते हो, ड्रिंक्स के साथ खा सकते हो या फिर इसे मेन कोर्स में भी खा सकते हो। तो फिर चलिए और सस्पेंस को क्रिएट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस रेसिपी के लिए मैंने यहाँ पर साढ़े सात सौ ग्राम chicken लिया हुआ है। इसे नींबू और नमक लगाकर अच्छे से वॉश कर लिया है और फिर इसे हमें एक थाली में मैंने डाल दिया है। थाली को इस तरीके से थोड़ा सा टेढ़ा कर देंगे। थाली के नीचे chicken की साइड में मैं एक मूली का टुकड़ा लगा रही हूँ। आप अदरक, मूली या फिर छोटे साइज़ का आलू का टुकड़ा कुछ भी लगा सकते हैं ताकि ये जो पानी है chicken में जो बचा हुआ है सारा पानी अच्छे से ड्रेन हो जाए। chicken को इस तरीके से थाली में रखने से सारा पानी निकल जाएगा। तो जब तक सारा पानी निकल रहा है हम मसाला तैयार कर लेते हैं। मसाले के लिए मैंने एक कढ़ाई रख दी है गैस पर। इसमें मैं डेढ़ टेबल स्पून साबुत धनिया डाल रही हूँ। एक टेबल स्पून मैं यहाँ पर साबुत जीरा ले रही हूँ। एक टीस्पून मैंने यहाँ पर मोटी वाली सौंफ लिया है। और अब मैंने यहाँ पर एक बड़ी इलायची ली हुई है जिसे कि मैंने तोड़कर आधा यहाँ पर लिया हुआ है। मैं इसे आधा ही यहाँ पर डाल रही हूँ और छोटा सा दालचीनी का बहुत छोटा सा टुकड़ा हम लेंगे। एक हरी इलायची, थोड़े से मैंने आठ से दस काली मिर्च ली हुई है साबुत और दो लाल मिर्च मैंने लिया हुआ है। आप चाहें तो आप इसे और थोड़ा सा एक दो डाल सकते हैं। और अब बिल्कुल स्लो फ्लेम पर इसे केवल एक मिनट तक हमें भूनना है। मसाले को पूरा हंड्रेड परसेंट तक हमें नहीं भूनना है, सिर्फ स्लो फ्लेम पर एक मिनट तक ही हमें इसे भूनना है। और अब एक मिनट के हो चुके हैं तो मैं मसाले को एक प्लेट में निकाल ले रही हूँ। और जब मसाला ये पूरी तरीके से ठंडा हो जाएगा तो हम इसे मिक्सर ग्राइंडर जार में डालकर पीस लेंगे। और अब chicken का पानी बिल्कुल निकल गया है तो मैं इसे एक मिक्सिंग बोल में निकाल ले रही हूँ और फिर मिक्सिंग बाउल में ही इसे हम मैरिनेट करेंगे। chicken को मैरिनेट करने के लिए जो मैंने मसाले को ड्राई रोस्ट किया था उसे मैंने पीस लिया है और इसे अब मिक्सिंग में डाल दे रही हूँ। और अब एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक, एक टेबल स्पून मैंने यहाँ पर नींबू का रस डाल दिया है और एक टेबल स्पून मैंने यहाँ पर लहसुन अदरक का पेस्ट और इसके साथ ही साथ एक टेबल स्पून मैंने यहाँ पर कच्चा सरसों का तेल यूज़ किया हुआ है, इसे पकाया नहीं है। और अब इन सारी चीज़ों को डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन मसालों की कोटिंग को हमें सारे पीसेस पे अच्छे से कर लेना है ताकि ये अच्छे से मैरिनेट हो जाए। और अब सारे पीसेस को मैरिनेट करने के बाद हम इसे आधे घंटे के लिए ढककर रख देंगे और तब तक हम आगे की तैयारी करते हैं। यहाँ पर मैंने तड़के के लिए मसाला लिया हुआ है जिसमें एक तेज पत्ता, एक छोटी सी दालचीनी का टुकड़ा दो हरी इलायची, आठ से दस काली मिर्च, एक छोटा चम्मच मैंने साबुत जीरा लिया हुआ है, चार लौंग ली हुई है और जो आधी मैंने बड़ी इलायची ली हुई थी मसाले में ड्राई रोस्ट किया था और उसका आधा पार्ट यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ। इसके अलावा बहुत फाइनली चॉप किया हुआ मैंने चार मीडियम साइज़ का प्याज लिया हुआ है और अब मैंने आधा इंच अदरक का टुकड़ा जिसे पतले पतले लंबे स्लाइसेस में कट कर लिया है और बहुत बारीक कटा हुआ बारह से पंद्रह मैंने लहसुन लिया हुआ है और अब मैंने दो मीडियम साइज़ के पके हुए लाल टमाटर लिए हुए हैं, इसे हम कद्दूकस करके इस रेसिपी में यूज़ करेंगे। chicken को मैरिनेट किए हुए लगभग आधा घंटा हो चुका है तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे मैंने कढ़ाई रख दिया है गर्म होने के लिए और अब मैं इसमें मस्टर्ड ऑयल डाल रही हूँ। आप चाहें तो जो भी आप तेल पसंद करते हैं आप उसका यूज़ कर सकते हैं। और अब जैसे ही ऑयल हमारा ये गर्म हो जाएगा, जो साबुत मसाले मैंने आपको दिखाए थे, ये इस साबुत मसाले में मैंने हरी इलायची को तोड़ लिया है और अब इस सारे मसाले को हम तेल में डाल देते हैं और जैसे ही मसाले हमारे क्रैकल करने लगेंगे हम इसमें जो लहसुन बारीक कटा हुआ लिए हुए थे उसे डाल देते हैं। और लहसुन डालने के बाद इसे हम थोड़ी देर तक पका लेंगे। लहसुन को हमें गोल्डन ब्राउन कलर में नहीं भूनना है, इसे मुझे हल्का ही भूनना है। और फिर लहसुन को हल्का सा भून लेने के बाद मैं यहाँ पर सारी प्याज जो मैंने आपको दिखाई थी चार मीडियम साइज़ की, वो प्याज मैं डाल देती हूँ। और अब इसे हम मीडियम फ्लेम पर हल्का सा कलर चेंज होने तक भून लेंगे। इस तेज़पत्ते को मैं थोड़ा सा दो टुकड़े में कर लेती हूँ जिससे मुझे चलाने में आसानी हो जाए। और अब मीडियम फ्लेम पर मैंने प्याज को भून लिया है। प्याज का कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है, प्याज थोड़ी सी गल भी गई है। तो मैं इसमें एक चम्मच देगी मिर्च डाल दे रही हूँ, इससे हमारे जो chicken का कलर है वो बहुत अच्छा आता है। और यहाँ पर मैं एक तिहाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। हल्दी पाउडर बहुत थोड़ा सा मुझे यूज़ करना है क्योंकि यहाँ पर मुझे जो chicken बनाना है वो पीले रंग में नहीं बनाना है। और अब बिल्कुल स्लो फ्लेम पर हम एक मिनट तक इस हल्दी और मिर्च को भून लेंगे। एक मिनट तक हल्दी और मिर्च को मैंने यहाँ पर भून लिया है। तो अब मैं इसमें कद्दूकस करके जो मैंने टमाटर दिखाया था इसे डाल देते हैं और इसे भी डालकर हम खोल कर एक मिनट तक भून लेंगे। टमाटर को थोड़ा सा भून लेने के बाद मैं इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल दे रही हूँ। नमक आपको ध्यान से डालना है क्योंकि मैरिनेशन में भी chicken के हिसाब से मैंने नमक डाला हुआ था। तो अब नमक डालकर इस टमाटर और प्याज लहसुन जो सारे मसाले हम भून रहे हैं उसे मिक्स कर देंगे और फिर इसे मिक्स करने के बाद हम इसे कवर करके स्लो फ्लेम पर तीन मिनट के लिए ढक देंगे, जिससे कि जो प्याज और टमाटर हैं बहुत अच्छे से गल जाएं, इसमें मसाले सब भुन जाएं और हल्की सी शाइन आ जाए। आप देख सकते हैं कि किनारे से ऑयल हल्का हल्का रिलीज़ हो गया है। तो अब मैं इसे मिक्स कर दे रही हूँ और फिर हम इसे एक बार मिक्स करके एक बार और कवर करके इसे इसी तरीके से पकाएंगे ताकि जो टमाटर और प्याज वगैरह हैं वो बहुत अच्छे से गल जाएं।
ये देखिए हमारा ये जो टमाटर प्याज वगैरह है कितना अच्छे से गल गया है और देगी मिर्च डालने की वजह से ये जो टमाटर प्याज सब कुछ मसाले हैं ये बहुत अच्छे सा कलर भी इसमें आया है। तो अब इस स्टेज पर हम अपना जो मैरिनेट किया हुआ chicken है इसे डाल देते हैं और फिर इस chicken को डालकर सारे मसालों में हम इसे मिक्स करेंगे। इस chicken में हम सारे मसालों को अच्छे से कोट कर लेंगे चलाते हुए और इसी तरीके से हम मीडियम फ्लेम पर इसे ढक देंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे हम पाँच मिनट तक यूँ ही पकने देंगे। और पाँच मिनट के बाद हम खोल रहे हैं और खोल के इसे इसी तरीके से हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब इस तरीके से हम लगभग चार से पाँच बार जब तक कि chicken हमारा अच्छे से गल ना जाए या ऑयल ना रिलीज़ हो जाए, हम इसे पाँच पाँच मिनट पर कवर करके मीडियम फ्लेम पर पकाते रहेंगे। आप देख सकते हैं chicken का कलर कितना अच्छा होता जा रहा है। मैं हर पाँच मिनट में इसको मीडियम फ्लेम पर ढककर पका रही हूँ और बीच-बीच में इसे चला रही हूँ। और अब ये ऑयल अच्छे से रिलीज़ हो चुका है, chicken हमारा बहुत ही अच्छे से भुन गया है। तो अब इसी स्टेज पर मैंने यहाँ पर दो हरी मिर्च ली हुई है, इसे मैंने बीच से स्लिट कर लिया है और इसके साथ ही साथ जो अदरक के मैंने पतले पतले लच्छे काटे हुए थे उसे भी मैं डाल देती हूँ। इसमें इसका जो हरी मिर्च और अदरक के लच्छे इस स्टेज पर डालने पर इसका टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा आता है फ्रेंड्स। और इसी स्टेज पर अगर आपको मसाला थोड़ा तेज़ खाते हैं तो आप एक छोटा चम्मच गरम मसाला डाल सकते हैं। यहाँ पर मैं मसाला नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मसाला हमने इसमें ऑलरेडी डाला हुआ है। तो अब इसे मैं दो मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर एक बार और कवर करके रख देती हूँ ताकि हरी मिर्च का जो फ्लेवर है वो इसमें अच्छे से आ जाए। और अब इस स्टेज पर चिकन भुना मसाला हमारा बिल्कुल रेडी है। आप चाहें तो इसे स्नैक्स के रूप में या फिर स्टार्टर के रूप में इसे इसी तरीके से खा सकते हैं। और अगर आपको चपाती से या फिर चावल से खाना है तो यहाँ पर मैं इसे चपाती से मुझे खाना है तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ। इसमें पानी ज़्यादा नहीं पड़ेगा, मैंने सिर्फ वन फोर्थ कप यहाँ पर पानी डाला हुआ है। और अब पानी डालकर इसे हम मिक्स कर देते हैं और फिर मिक्स करने के बाद इसे मैं तीन से चार मिनट के लिए बिल्कुल स्लो फ्लेम पर कवर करके रख देंगे। और फिर तीन से चार मिनट के बाद मैं कवर को खोल रही हूँ। आप देख सकते हैं कि क्या इसका कलर है, क्या इसका टेक्सचर है। बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स ये खाने में भी, लेकिन इसका स्वाद तो आपको तभी पता लगेगा जब आप इसे बनाएंगे। तो बस अब लास्ट में इसमें बारीक कटी हुई हरी धनिया डाल देंगे और गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। और अब 10 मिनट के लिए मैं इसे कवर करके रख देती हूँ और फिर 10 मिनट के बाद इसे हम गर्मा-गर्म चपाती से या फिर पराठे से सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स आज की इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। ये भुना चिकन मसाले की जो रेसिपी है बहुत ही सिंपल है, बहुत ही टेस्टी है। डेफिनेटली आपको ये बहुत पसंद आएगा, स्पेशली पराठे के साथ तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Till then bye bye.